नमस्कार छात्रों, पूजनीय पश्चिम खानदेश भिल्ल सेवा मंडल नंदुरबार के वनवासी विद्यालय चिचपाड़ा से मैं अनिल किशोर लोहार आप सभी का कक्षा नौवीं के इस अध्ययन कक्ष में स्वागत करता हूँ। देखो दोस्तों, आज हम कक्षा नौवीं की पद्य चाँदनी रात इसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। मित्रों, आज हम चाँदनी रात यह कविता देख रहे हैं। तो चाँदनी रात इसके बारे में आप सबको पता है। यहां पर देखिए एक चित्र मैंने लाया हूं। इस चित्र के माध्यम से मैंने चाँदनी रात दिखाने का प्रयास किया है। अब देखो, यहां पर पूरी अंबर का काला काला यह चित्र है और इसमें चांदनी चमक रही है, कहीं पर छोटी कहीं पर बड़ी, और सुंदर सा यह चाँद चमक रहा है, हंस रहा है, खुश है, आनंदित है। यह निसर्ग है दोस्तों, और इस निसर्ग में ये चाँद हमें दिखाई दे रहा है। और इसी चाँदनी रात के माध्यम से यह कविता हम लेकर आए हैं, चाँदनी रात। यहां पर हमारे इस कविता के लेखक है मैथिली शरण गुप्त। तो आज हम इस मैथिली शरण गुप्त द्वारा लिखित चाँदनी रात इस कविता का अध्ययन करने वाले हैं। तो प्रथम हम मैथिली शरण गुप्त जी का एक छोटा सा परिचय ले लेते हैं। तो देखो दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त का इनका जन्म 3 अगस्त 1886 में हुआ था, झांसी के चिरगांव में। गुप्त जी खड़ी बोली के महत्वपूर्ण कवि रहे हैं। इनका योगदान हमारे हिंदी साहित्य में बड़ा ही विपुल है, बड़ा ही महान है। इन्होंने अपनी रचनाओं में मानवीय संदेश संवेदनाओं का प्रस्तुतिकरण किया है, महत्वपूर्ण भारतीय संस्कृति के दर्शन दिलाए हैं। नारी के प्रति करुणा की भावना से ओतप्रोत है ये। इन्होंने अपनी प्रमुख कृतियां हमारे सामने रखी है, उसमें साकेत है, जयद्रथ वध है, पंचवटी है, भारत भारती है, रंग में भंग, राजा प्रजा आदि। ये सब महाकाव्य, खंडकाव्य, नाटक है। इनका, इनकी मृत्यु 12 दिसंबर 1964 में हुई थी। मेरे प्यारे छात्रों, आज हम उन्हीं का खंडकाव्य में से पंचवटी का दृश्य देखने वाले हैं। खंडकाव्य अर्थात क्या? खंडकाव्य यानी इसमें मानव जीवन की किसी एक ही घटना की प्रधानता होती है।
प्रासंगिक कथाओं को इसमें स्थान नहीं मिलता। अब यहाँ पर प्रस्तुत अंश जो पंचवटी खंडकाव्य से लिया गया है, इसमें प्रकृति का सुंदर सुंदर छटा का वर्णन किया है। प्रकृति सौंदर्य, ये हमें पता है। इस सौंदर्य का वर्णन, इस प्रकृति का वर्णन यहाँ पर बहुत ही माधुर्य से किया गया है। चाँदनी रात, चाँदनी रात का मनोहरी बहुत ही सुंदर वर्णन यहाँ पर हमारे महोदय ने किया है। तो इस कविता की ओर हम मुड़ते हैं। पहले मैं आपको ये पंक्तियाँ पढ़कर सुनाता हूँ, तो ध्यान देकर आपने सुनना है। तो देखिए, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में। पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से, मानो झूम रहा है तरु भी मंद पवन के झोंकों से। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, है क्या ही निस्तब्ध निशा, है स्वच्छंद सुमंद गंध वही नीरानंद है कौन दिशा। बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप, पर कितने एकांत भाव से कितने शांत और चुपचाप। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर। और विराम दायनी अपनी संध्या को दे देता है। शून्य शाम तनु जिससे उसका नया रूप छलकता है। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में। पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्णकुटी बनाया, उससे सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भक मना। जाग रहा यह कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है। भोगी कुसुमायुग योगी सा बना दृष्टिगत होता है। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में। देखो दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त ने कितनी सुंदर यहाँ पर हमारे सामने कविता का प्रस्तुतिकरण किया है। तो अब इसका हम महत्वपूर्ण अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में, स्वच्छ है चांदनी बिछी हुई अवनी और अंबर तल में। प्रथम कठिन शब्द, नए शब्द, शब्द संसार में देखते हैं। चारु यानी सुंदर, चंचल यानी शरारती, थल यानी भूमि, अवनी यानी पृथ्वी, अंबर यानी आकाश। अब इसका सविस्तर विश्लेषण देखते हैं। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में। चारु, चारु यानी क्या? सुंदर, सुंदर चंद्र, चंद्रमा बहुत ही सुंदर है और इस चंद्रमा की चंचल किरणें, चंचल किरणें यानी क्या? शरारती किरणें। चंद्रमा की शरारती किरण किरणें यह खेल रही है जल थल में। जल यानी क्या? पानी, थल यानी क्या? भूमि। ये चंद्रमा की सुंदर किरणें यह आकाश में, पानी में, जल में खेल रही है। स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर में, और इससे जो प्रकाश है, देखिए ये चंद्रमा देखिए, ये चांदनी देखिए, और उसका प्रकाश यह धरती पर, पृथ्वी, अंबर, अवनी, पृथ्वी पर बिछा है। बहुत ही सुंदर ऐसा ये चित्र है। यह पूनम का चित्रण है। यहाँ पर हमारे मैथिली शरण इस चित्र का सुंदर वर्णन कर रहे हैं। आगे देखिए, पुलक प्रकट करती है, पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से, मानो झूम रहा है तरु भी मंद पवन के झोंकों से। देखो, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही है जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में। चाँदनी रात में आकाश में सुंदर चंद्र शोभायमान है, उसके चंचल किरणें झिलमिल झिलमिल कर रही है, अटखेलिया कर रही है। ऐसा लगता है जैसे वे जल और जमीन के साथ खेल रही है। चंद्रमा का निर्मल प्रकाश पृथ्वी पर और समूचे नभ पर फैला हुआ है। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा, मनमोहक वर्णन है ये, और वह उन्हें प्रकाशित कर रहा है। उसके बाद की पंक्तियां देखते हैं। पलक प्रकट, पलक पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से, मानो झूम रहा है तरु भी मंद पवन के झोंकों से। अब इस पंक्तियों में जो आए वो शब्दार्थ देखते हैं, शब्द देखते हैं। पुलक यानी रोमांच, हरित यानी हरी, तृण यानी घास, तरु यानी वृक्ष, मंद यानी धीमा, पवन यानी हवा। तब देखिए, पलक पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से। पुलक, पुलक यानी क्या? रोमांच। पुलक यानी क्या? रोमांच, खुशी, खुशी महसूस कर रही है, खुशी बता रही है, खुशी प्रकट कर रही है। ये ये सौंदर्य की, ये धरती खुशी प्रकट कर रही है, आनंद गा रही है, बता रही है मैं कितनी खुश हूं। और किससे बता रही है, किसके माध्यम से बता रही है? पुलक प्रकट करती धरती हरित तृणों की नोकों से। हरित, हरित यानी क्या? हरी घास। हरी घास से हमें बता रही है मुझे कितनी खुशी हुई, मुझे कितना आनंद हुआ है। उस तृणों, हरी घास की नोकों से, नोकों यानी घास, घास की नोकों से बता रही है कि मुझे कितना आनंद हुआ है। इस सौंदर्य क्या, इस सृष्टि का, इस चांदनी रात का मुझे कितना आनंद हुआ है, यह बताने की चेष्टा कर रही है। मानो झूम रहा है तरु भी मंद पवन के झोंकों में। और ये तरु, तरु यानी क्या? वृक्ष। मंद यानी क्या? धीमा। पवन यानी क्या? हवा। तरु वृक्ष भी झूम रहा है, झूमना यानी हिल रहा है, आनंद ले रहा है, मन मस्त आनंद ले रहा है। किसमें? मंद पवन के झोंकों से। पवन के झोंके, हवा होले होले हवा चल रही है और उस हवा से वह आनंद ले रहा है, उत्सव मना रहा है। कहने का मतलब क्या? इस, इस पंक्ति का सरल अर्थ ऐसा है, इस अवसर पर पृथ्वी अत्यंत प्रसन्न है। वह अपनी यह प्रसन्नता पृथ्वी पर उगी हुई हरी हरी घास की नोकों से प्रकट कर रही है। मंद मंद हवा के झोंकों से पेड़ पौधों भी झूम रहे हैं और ऐसा लग रहा है जैसे वे भी अपनी खुशी प्रकट कर रही है। है ना? कितना सुंदर वर्णन है ना? ये वर्णन किसका है? ये कविता किसकी है? मैथिली शरण गुप्त की। यहाँ पर बहुत ही सुंदरता से बताए। देखो दोस्तों, आगे की पंक्ति और देखते हैं और आनंद आएगा और मजा आएगा। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, है क्या ही निस्तब्ध निशा, है स्वच्छंद समुंद गंध वह, निरानंद है कौन दिशा, प्रश्न किया है। उसका देखो पहले हम शब्दार्थ देखते हैं। निस्तब्ध, हिलता डुलता ना हो। उसके बाद स्वच्छंद, अपनी इच्छा से काम करना। उसके बाद देखो सुमंद, धीमा, और निरानंद, निरानंद आनंद रहित। अब यहां पर देखो कितनी सुंदर बात है। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, है क्या ही निस्तब्ध निशा। क्या ये स्वच्छ चांदनी नहीं है? चंद्रमा के स्वच्छ प्रकाश में निखरी हुई रात्रि का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं, क्या चांदनी गजब की निर्मल नहीं लग रही है, सुंदर नहीं लग रही है, आनंदित नहीं लग रही है? लग रही है ना? पूनम की चांद देखी है ना, कितना सुंदर होता है, कितना मोहक होता है। तो वही बताया गया, क्या वो तुम्हें सुंदर नहीं लग रहा है, आनंदित नहीं लग रहा है?
उसके बाद देखो, है क्या ही निशब्द निशा, निस्तब्ध निशा, निस्तब्ध, निस्तब्ध, निस्तब्ध यानी हिलता डुलता ना, बिल्कुल शांत, खामोश, प्रतिमा की तरह। किसकी तरह? प्रतिमा की तरह, बिल्कुल शांत, खामोश, निस्तब्ध है स्वच्छंद, समुद्र गंध वह, निरानंद है कौन दिशा। देखो बिल्कुल बिल्कुल स्वच्छंद, स्वच्छंद यानी क्या? अपनी इच्छा से। स्वच्छंद यानी क्या? स्वच्छंद, अपनी इच्छा से काम करना, बिल्कुल अपनी इच्छा से काम कर रहा है, बिल्कुल शांत भाव से काम कर रहा है, अपनी इच्छा से। निरानंद कौन दिशा, निरानंद, निरानंद यानी आनंद रहित। तो देखो ये प्रकृति देखो, ये सौंदर्य देखो, क्या ऐसा लगता है कोई दिशा में आनंद नहीं है, किसी क्षेत्र में आनंद नहीं दिखाई दे रहा है, कहीं पर उदासी है, कहीं पर माहौल में दुख है, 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 ना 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 ना, सब तरफ आनंद ही आनंद है, उत्साह ही उत्साह है, मनमोहक है। अगली देखते हैं, बंद नहीं अब भी चलते नियति नटी के कार्यकलाप, पर कितने एकांत भाव से, कितने शांत और चुपचाप। अगली पंक्ति बहुत सुंदर है, देखो इसके शब्दार्थ देखते हैं। नियति यानी भाग्य, नटी यानी क्या? अभिनय करने वाली स्त्री। पंक्ति में देखते हैं, बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप। ये प्रकृति का सौंदर्य आदिकाल से चला आ रहा है, जब से प्रकृति है तब से चला आ रहा है, चल रहा है, चल रहा है, अब भी चल रहा है। इसीलिए बंद नहीं अब भी चलते नियति नटी के कार्यकलाप। ये नियति नटी, ये भाग्य, नियति नटी या भाग्य के कार्यकलाप, नटी यानी इस नटी के, इस प्रकृति के अब भी क्रियाएं चालू है, कार्य चालू है, अभिनय चालू है उसका, पर कितने एकांत भाव से, कितने शांत और चुपचाप, कितने एकांत भाव से, कितने शांत, कितने चुपचाप, कितने मधुर, किसी को कुछ भी शिकायत नहीं, अपनी मस्ती में मस्त, किसी को कोई गिला नहीं, किसी से कोई रुसवा नहीं, अपना कार्य नियमित रूप से कर रहा है। हर रोज हम देखते हैं चांद खिलता है, हर रोज देखते हैं सूरज निकलता है। प्रकृति ने कभी बताया नहीं, कभी गर्व महसूस नहीं किया, अपना कार्य खुद बिल्कुल शांत, बिल्कुल शांत, बिल्कुल आनंद भाव से वह करती जा रही है। इसीलिए कहा गया है, कवि कहते हैं कि ये गतिविधि मंद नहीं, बंद नहीं है, ये चल रही है, चलती जा रही है। और इसका उदाहरण हमारी कविता के माध्यम से यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त हमें बता रहे हैं कि कितने शांत और कितने चुपचाप, किसी कभी कोई काम का शोर नहीं, किसी को दिखावा नहीं, किसी को बताना नहीं, कहीं पर विज्ञापन नहीं। प्रकृति ने कभी विज्ञापन किया है? निकला है, देखो आज सूरज निकला है, देखो देखो चांद तारे निकले, हुआ है? कभी सूरज ने नहीं दिखाया, कभी चांद ने दिखाया नहीं। बिल्कुल शांति रस से चल रहा है, बिल्कुल आराम से चल रहा है। ये प्रकृति है दोस्तों। इसी प्रकृति का वर्णन हमारे सामने रखा है, हमारे प्रस्तुत रखा है, हमें बताने की चेष्टा की है और यहाँ पर यही बात हमें बतानी है और इसी के माध्यम से हमें यह बताना है। इन पंक्तियों में हमें देखा है कि किस तरह से प्रकृति का सुंदर वर्णन यहाँ पर है। देखो दोस्तों, मेरे प्यारे छात्रों, अगली पंक्तियों की ओर देखते हैं। मैथिली शरण गुप्त जी की जो बहुत ही सुंदरता से प्रकृति वर्णन, चाँदनी रात का वर्णन हम देख रहे थे ना, याद है ना, समझ रहा है ना? तो देखो अभी और आगे क्या कहते हैं वो देखते हैं। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता उनको सदा सवेरा होने पर। देखो इसके पहले शब्दार्थ देखते हैं, नए शब्द देखते हैं। देखिए वसुंधरा पृथ्वी और रवि यानी सूरज। तो देखिए है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता उनको सदा सवेरा होने पर। ये जो पृथ्वी है, ये पृथ्वी चांद तारों की तुलना मोतियों से की गई है कबीर के माध्यम से, मैथिली शरण गुप्त ने। तो देखिए ये जो चांद तारों रूपी मोती है ना, ये मोती पृथ्वी आकाश में जब चांद तारे के रूप में बिखेर देती है ना, पृथ्वी चांद तारों के रूप में आकाश में ये जो मोती बिखेर देती है ना, ये मोती सवेरे होते ही रवि, रवि यानी क्या, सूरज, सूरज बटोर लेता उनको सब सवेरा होने पर, सवेरा होने पर उन्हें सब बटोर लेता है। बटोर लेता है यानी क्या, ले लेता है, वापिस लेता है। बात समझ में आई? बताता हूं। रात को जब चांदनी निकलती है, बहुत ही सुंदर चांद खिलता है, और वो रात्रि जाने के बाद जब प्रातःकाल होता है, भगवान सूरज जी निकलते हैं, तब सुबह हमें चांदनी दिखाई देती है, चांद दिखाई देता है? नहीं, चले जाते हैं ना, सूरज जी आते हैं। तो कहने का मतलब क्या, जब सवेरा होता है तब यह चांद और तारे यह चले जाते हैं, यह चांद तारे बटोर लिए जाते हैं। यानी कहने का मतलब क्या कि कवि चांद तारों की तुलना मोतियों से करते हुए कहते हैं कि जब सब लोग सो जाते हैं तो पृथ्वी आकाश में चांद तारों के रूप में मोती बिखेर देती है। पृथ्वी आकाश में चांद तारों के रूप में मोती बिखेर देती है। जब सवेरा होता है तो ऐसा लगता है जैसे सूर्य इन मोतियों को हमेशा बटोर ले जाता है। अर्थात सुबह उजाला हो जाने पर आकाश में चांद तारे लुप्त हो जाते हैं।
अगली पंक्ति देखो। और विरामदायनी अपनी संध्या को दे जाता है, शून्य शाम तनु जिससे उनका नया रूप झलकता है। देखो अब इसके शब्दार्थ देखते हैं। शाम यानी काला, तनु यानी शरीर। तो और विरामदायिनी अपनी संध्या को, विरामदायिनी अपनी संध्या को, विरामदायिनी अपनी संध्या को दे जाता है। विरामदायिनी अपनी संध्या को क्या, यानी वापस सूर्य, जब सूरज उसे सुबह ले लेता है ना, वापस जब सूरज जाता है ना, सूरज कब जाता है मित्रों? सूरज भगवान शाम को जाते हैं ना, ढलते हैं ना, उस समय शाम शून्य शाम तनु जिस और विरामदायिनी अपनी संध्या को दे देता है। और जब शाम होती है ना तो सूरज वापस ये मोती रात्रि को दे जाता है। इसे कहने का मतलब क्या? संध्या को सौंप देता है। कवि कहते हैं कि जो सुबह बटोरे हुए चांद तारे थे, ये मोती रूपी सूर्य विश्राम देने वाली संध्या को सौंप कर चला जाता है। संध्या ने विश्राम दिया था ना सुबह को, हाँ, तो वापस जब सुबह जाता है विश्राम के लिए तो वापस संध्या को वह सौंप देता है, शाम को वह सौंप देता है। शून्य शाम तनु जिससे उसका नया रूप झलकता है। देखो, और इस रात्रि की कलिमा से, इस रात्रि की कालीमा से समाप्त होकर प्रकाशमान और वापस हो जाता है। यानी अर्थात शाम होने के बाद चांद तारे आकाश में फिर चमकने लगते हैं और वो मोतियों का आभास कराने लगते हैं। इससे रात्रि की कालीमा प्रकाशमान होती है और अपने नए रूप में झलकने लगती है। पूरा का पूरा आकाश चमकने लगता है, पूरी काली माया नष्ट हो जाती है, झिलमिल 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 आकाश से चमकने लगता है। यह सुंदर वर्णन हमारे सामने उन्होंने किया है। अगली पंक्ति और देखते हैं। पंचवटी की छाया में है सुवर्ण पर्ण कुटीर बना, उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भक मना। देखो कितनी सुंदर, कितनी मोहक और कितनी प्यारी पंक्तियां हैं। पंचवटी की छाया में, पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बना।
उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर, धीर वीर निर्भीक मना। पहले शब्दार्थ देखते हैं। पंचवटी, वट के पांच वृक्ष, कुटीर यानी झोपड़ी, शिला यानी पत्थर, धीर वीर यानी दृढ़ मन वाला और निर्भीक निडर, बिना डरने वाला। तो यहाँ पर पंचवटी का वर्णन हमारे सामने किया है। पंचवटी का वर्णन करते हुए कि हमारे मैथिली शरण गुप्त हमें बताते हैं, पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बना। वट के पांच वृक्षों की छाया में, पंचवटी में, उसके नीचे एक सुंदर सी प्यारी सी मोहक ऐसी झोपड़ी बनी है पत्तों की, और उस झोपड़ी में कुटीर, कुटीर यानी झोपड़ी, उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर, और उसके सम्मुख, सम्मुख यानी क्या, सामने, उसके सम्मुख सामने शिला पर, शिला यानी क्या, पत्थर, पत्थर पर, शिला पर, पत्थर पर, उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भीक मना। धीर, धीर यानी क्या, धीर यानी क्या, धीर वीर यानी क्या, दृढ़ मन वाला, हिम्मत वाला, ताकत वाला, दृढ़ एक संकल्प वाला। मैं, मैं, मुझे आगे चलकर ये बनना है यानी बनना ही है। हम छात्र बहुत ही सोचते, मेरा दोस्त ये करेगा तो मैं ये करूंगा, मेरा दोस्त यहां पढ़ेगा तो नहीं, नहीं, एक अपना विचार, एक अपना निर्णय दृढ़ पक्का, मुझे ये करना है, मैं यही करूंगा। और यहां पर वही बात हमारे सामने प्रस्तुत की गई है। कहा गया है धीर वीर निर्भीक मना, यानी बहुत ही धीर वीर यानी दृढ़ मन वाला, निर्भीक यानी निडर, निडर ऐसा बैठा है एक युवक। एक युवक उस शिला पर, उस कुटीर के सामने, उस कुटिया के सामने पत्थर पर बैठा है। धीर वीर शूर बैठा है। कौन है ये, क्या है ये? पंचवटी का वर्णन करते हुए वट के प्राच वृक्षों के नीचे उसकी छाया में घास फूस और पत्थरों, पत्थरों की छप्पर वाली एक सुंदर झोपड़ी बनी है। उसके सामने एक साफ सुथरी शिला है और शिला पर एक युवक बैठा है। योद्धा विराजमान है, युवक विराजमान है। आई बात समझ में? अब इस कविता की अगली पंक्ति देखते हैं। जाग रहा ये कौन धनुर्धर, धनुर्धर, जाग रहा कौन ये धनुर्धर, जबकि भुवन भर सोता है। जाग रहा कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है।
भोगी कुसुमायुध योगी सा बना दृष्टिगत होता है। कितनी सुंदर है कल्पना, देखो, काव्य देखो, शब्द देखो, कितने मनमोहक है। फिर से देखो, जाग रहा ये कौन धनुर्धर, जबकि भुवन भर सोता है। भारी कुसुमायुध योगी सा बना दृष्टिगत होता है। शब्दार्थ देखते हैं पहले इस पंक्तियों के। देखो, धनुर्धर तीरंदाज है ना, उसके बाद भुवन संसार, सारा का सारा संसार, कुसुमायुध यानी कामदेव, भगवान कामदेव, हम्म, और दृष्टिगत यानी दिखने वाला। अब इसका वर्णन देखते हैं। जाग रहा ये कौन धनुर्धर, हमारे सामने हमारे महोदय हमें कह रहे हैं, कवि कह रहे हैं कि कौन जाग रहा है ये धनुर्धर, ये योद्धा कौन जाग रहा है, ये धनुष्य चलाने वाला कौन जाग रहा है, जबकि भुवन भर सोता है, जबकि यह सारा का सारा संसार सोया है और ये जाग रहा है। भोगी कुसुमायुध योगी सा, देखो ये धनुर्धर कौन जाग रहा है जबकि सारा संसार सो रहा है और रात्रि को ये जाग रहा है। भोगी कुसुमा युद्ध योगी सा, यानी ये भोगी, भोगी यानी क्या, ये संन्यासी, ये संन्यासी, ये भोगी, ये संन्यासी। कुसुमायुध योगी सा, कुसुमायुध यानी भगवान कामदेव, कामदेव जी बहुत सुंदर देव कहे जाने, कहे जाते हैं, तो उनके जैसा सुंदर पुरुष, शूरवीर पुरुष, ये कौन है? ये बना दृष्टिगत होता है, ये दिखने वाला कौन है? दोस्तों, एक सुंदर सा चित्रण हमारे सामने यहाँ पर किया गया है। कभी कहते हैं कि इस समय संसार के सारे लोग सो रहे हैं, पर यह धनुर्धारी कौन है जो रात्रि में इस समय जाग रहा है? वह कहते हैं कि यह कामदेव सा भोगी, भोगी यानी क्या गृहस्थ, कोई सन्यासी जैसा बना हुआ दिखाई दे रहा है। ये सुंदर सा वर्णन यहाँ पर उन्होंने किया है। पंचवटी का वर्णन है। जब राजा राम जी को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था, तब नासिक के पंचवटी वन में यहाँ पर कुटिया में माता सीता और भगवान राम सोए थे, तब बाहर यह रक्षक बन के बैठे थे। उस समय का वर्णन यहाँ पर है। तो इस तरह से एक सुंदर सी बात हमारे सामने प्रस्तुत की गई है। यहाँ पर कवि हमारे सामने मैथिली शरण गुप्त एक सुंदर सा वर्णन हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं और इसी के माध्यम से यहाँ पर कवि ने एक सुंदर संदेश दिया है कि हमारे जीवन में प्रकृति का कितना महत्व है, प्रकृति हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण स्थान रखती है, और इस प्रकृति के माध्यम से यह संदेश दिया गया है। चाँदनी रात का वर्णन किया गया है। चाँदनी रात में किस तरह से प्रकृति सुंदर दिखती है और इसके साथ-साथ प्रकृति का सौंदर्य हमारे सम्मुख रखा गया है। और एक संदेश दिया गया है दोस्तों कि प्रकृति जो भी करती है ना, वो दिखावे के लिए नहीं करती, बिल्कुल अपने आप में करती है, बड़े शांत भाव से करती है, बड़े कर्तव्य से करती है, कभी शोर नहीं करती, कभी आलस्य नहीं करती। कभी हुआ है सूरज ने निकलने से कभी ना कह दी हो, आलस्य किया, आज नहीं, आज संडे है मैं नहीं निकलता, आज रविवार है मैं नहीं निकलता, बोला है? बिल्कुल नहीं। वो अपना कर्तव्य पूरे ईमानदारी से करते हैं। ये प्रकृति है दोस्तों। और हमें ये भी एक संदेश दिया है, नियमित रूप से अपना कार्य करते चलो और अपने कार्य के साथ अपनी मंजिल को पाते चलो।